नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं समूह सखी के बारे में। दोस्तों, अभी तक जो वीडियो आ रही थी वो bc sakhi के बारे में आ रही थी, उनको जो फायदा होने वाला है उसके बारे में आ रही थी, उनको जो पैकेज मिलने वाला है उसके बारे में आ रही थी। लेकिन आज की वीडियो में हम बात करेंगे समूह सखी के बारे में। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा ही है, आज की वीडियो में बात होने वाली है समूह सखी को मिलने वाले पांच फायदे, और ऐसे फायदे जो bc sakhi को भी मिलेंगे और साथ ही साथ समूह सखी को भी मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, हमेशा की तरह कहना चाहूंगा, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि अच्छी से अच्छी और सच्ची जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि bc sakhi और समूह सखी में आखिर बेसिकली अंतर होता क्या है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, bc sakhi और समूह सखी में कोई खास अंतर नहीं होता है। ग्रुप में अगर 10 महिलाएं हैं, अगर 15 महिलाएं हैं और 20 महिलाएं हैं, मैं आपको इसमें एक पॉइंट और जोड़ दूं कि ग्रुप में 10 से लेके 20 ही महिला हो सकती हैं एक ग्रुप में। उसमें जो भी पढ़ी लिखी महिला होती है, जो भी समझदार महिला होती है, या फिर ग्रुप जिस महिला को रिकमेंड करता है कि इस महिला के हाथ में हम पूरे समूह का कारभार देना चाहते हैं, तो उस महिला को ही समूह सखी यानी कि bc sakhi कहा जाता है। तो यही फर्क होता है समूह सखी में और bc sakhi में, क्योंकि समूह सखी जो महिलाएं होती हैं वो 8, 10, 20 जो भी महिलाएं होती हैं वो उनको ही उसमें से ही एक समूह सखी को चुन लेती हैं, जिसको बाद में आप bc sakhi भी कह सकते हैं, जो कि कारभार सारा कुछ उसका संभालती है, जो कि लिखत पढ़त उसका सारा कुछ संभालती है। ये काम होता है बेसिकली bc sakhi का। अब बात कर लेते हैं इसमें जो फर्क होता है bc sakhi में और समूह सखी में। देखिए दोस्तों, ग्रुप और समूह सबका एक ही होता है, उसमें कोई किसी को फर्क नहीं होता। कोई किसी पे ये फर्क नहीं पड़ता कि आप 10 रुपए जमा करेंगे और समूह सखी 20 रुपए जमा करेगी, ऐसा कुछ नहीं होता। अगर समूह सखी को 20 रुपए का फायदा मिल रहा है तो bc sakhi को भी 20 रुपए का फायदा मिलता है। अब मैं बात कर लेता हूं इसमें कौन-कौन से जो 5 पॉइंट्स हैं उनके बारे में मैं क्लियर कर दूं। तो बात कर लेते हैं दोस्तों सबसे पहले पॉइंट के बारे में। तो सबसे पहला जो पॉइंट आता है इसमें, अगर आप कोई समूह बनाते हैं और उसमें 10 महिलाओं को रखती हैं और 10 में से आप खुद उस समूह का संचालन करती हैं तो आपको समूह सखी या फिर bc sakhi कहा जाता है। बाकी महिलाओं को ही समूह सखी कहा जाता है, ऐसा प्रोविजन है और यही बोला जाता है। तो मान लीजिए आपको जो होने वाले फायदे हैं उनके बारे में, जैसे ही आप समूह बनाते हैं, अपना समूह ब्लॉक में जाके अप्लाई करते हैं और उसको रजिस्टर करवा लेते हैं। पहले आपको समूह बनाना पड़ेगा, उसके बाद आप ब्लॉक में जाएंगे, उसको रजिस्टर कराएंगे कि हाँ जी ये दस महिलाएं हैं, ये समूह बनाना चाहती हैं, हम इनकी लीडर बनना चाहते हैं, ये इन्हीं की मर्जी है। अब वो आपको एक फॉर्म देंगे, इस उस पे आप इनका फोटो, आधार कार्ड और जो भी डिटेल्स वो मांगते हैं वो आपको देनी पड़ेंगी और उसके बाद आपको एक फाइल बन के दे दी जाएगी। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद होता ये है आपको वहां से तीन रजिस्टर मिलेंगे, जिस रजिस्टर में आप उनका वही खाता, डिटेल्स वगैरह ये सारा कुछ आपको उसमें रखना होता है। तो ये पहला फायदा होता है, ये पहला फायदा उसमें होता है समूह से जुड़ने में। आप बात कर लेते हैं इसमें दूसरे फायदे के बारे में। तो दोस्तों दूसरा फायदा ये होता है, जब भी आपके समूह को पंद्रह से बीस दिन हो जाते हैं या फिर एक महीना हो जाता है, तो आप अपने ब्लॉक फिर से जाके जो आपके समूह अधिकारी होते हैं उनसे बात करके आपके समूह के लिए पंद्रह सौ रुपये अलोकेट किए जाते हैं सरकार की तरफ से। वो पंद्रह सौ रुपये इसलिए अलोकेट किए जाते हैं क्योंकि आपको हर हफ्ते समूह में मीटिंग करनी पड़ती है। वो मीटिंग चाहें तो आप हर हफ्ते bc sakhi के घर पे या फिर समूह सखी के घर पे कर सकते हैं, या फिर चाहें तो हर हफ्ते अलग-अलग सखी के घर पे कर सकते हैं। उसमें दोस्तों कुछ खर्चा होता है, जैसे कि दड़ी का खर्चा हो गया, दड़ी बिछाने का खर्चा हो गया, चाय पानी का खर्चा हो गया, या फिर उसमें गुल्लक का खर्चा हो गया, दड़ी बिछोने का, गुल्लक का जो भी खर्चा होता है वो सारा कुछ खर्चा सरकार की तरफ से दिया जाता है। उसमें जो कागज पत्री लगती है उसका भी खर्चा सरकार की तरफ से दिया जाता है। अब समूह में होता क्या है, जैसे ही आप मीटिंग करते हैं उसमें कुछ नाम लिखे जाते हैं, कुछ एंट्रीज होती हैं, कुछ पैसे जमा होते हैं। तो जो पैसे जमा होते हैं वो पैसे उसी गुल्लक में डाले जाते हैं, इसलिए वो गुल्लक सरकार की तरफ से दी जाती है। उसके लिए अलग से आपको पंद्रह सौ रुपये दिए जाते हैं समूह को आपके। ये हो गया दोस्तों दूसरा इसमें फायदा। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं तीसरे फायदे के बारे में। तीसरा सबसे बड़ा दोस्तों फायदा इसमें ये होता है कि अगर आप लोग चाहें तो दस ऐसी महिलाओं को इकट्ठा करेंगे जिनके रहने की भी बहुत बड़ी मुश्किल होती है, जिनके घर पे मतलब खाने पीने को भी कुछ नहीं है, वो भी इस समूह में शामिल हो सकती है। उसका कारण ये होता है कि सरकार ने बहुत ही मामूली सी रकम रखी है। अगर आप दस रुपये हफ्ते भी जमा करते हैं तब भी आप समूह में अपना खाता खुलवा सकते हैं। जैसे ही आप दस रुपये हफ्ते पूरा समूह जमा करता है, वो धीरे धीरे महीना, डेढ़ महीना, दो महीना चलता रहता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसमें चौथे फायदे के बारे में। तो चौथे फायदे के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा, जब आपका समूह तीन महीने तक बहुत अच्छी तरीके से चलता है, दस की दस महिलाएं या फिर आपके समूह में दस से बीस महिलाएं हैं, तो वो सब कुछ अच्छी तरीके से टाइम टू टाइम मीटिंग करती हैं, टाइम टू टाइम अपना जो भी दस रुपए से लेके पचास रुपए तक है जो भी है वो हर हफ्ते जमा करती हैं और अपनी अटेंडेंस अच्छे से फिल करके रखती हैं। और हर हफ्ते ब्लॉक में ये रिपोर्ट दी जाती है कि आपका समूह बहुत अच्छी तरीके से चल रहा है। तो जो ब्लॉक होती है, जो ब्लॉक में बीसी अधिकारी होते हैं, वो आपको एक प्रपोजल देते हैं बैंक में जाने का, जहां से वो आपको लगभग एक लाख रुपए का लोन सैंक्शन करा देते हैं। यानी कि तीन महीने के बाद आप इस लायक हो जाते हैं कि आप दस रुपए तो सिर्फ जमा करेंगे, लेकिन आप तीन महीने बाद लगभग एक लाख रुपए अपने बैंक से ले सकते हैं, जो कि दस महिलाओं में बराबर बट जाता है। मान लीजिए आपने एक लाख रुपए बैंक से आपको मिला, जो कि ब्लॉक ने दिलवाया, और उसके बाद वो दस दस हजार रुपए सब में बढ़ जाता है, जिससे आप कुछ भी काम कर सकते हैं। आप बकरी खरीद सकते हैं, आप कोई बुनकर का काम कर सकते हैं, आप कोई परचूनी की दुकान खोल सकते हैं, या फिर जो भी आप काम करना चाहें वो काम आप कर सकते हैं। तो ये दोस्तों चौथा फायदा होता है इसमें। और ये दस दस रुपए करके या फिर पचास पचास रुपए करके हर हफ्ते के हिसाब से चुकाना होता है, जो कि बहुत आसान होता है। इसी के साथ दोस्तों इसमें बात कर लेते हैं पांचवें फायदे के बारे में। तो दोस्तों इसमें पांचवा फायदा ये होता है, जब आप ये एक लाख रुपए अच्छे से भुगता देते हैं, यानी कि दस लेडीज मिलके एक लाख रुपए अच्छे से भुगता देते हैं, जो कि आप आधा तो पहले ही भुगता चुके होते हैं लेने से पहले, और आधा आप बाद में भी भुगता देते हैं। और उसके बाद जब कुछ सही चलता है, सब कुछ सही चलता होता है, रिकॉर्ड बहुत अच्छा होता है आपका, तो आप डेढ़ से दो लाख रुपए का लोन फिर से अप्लाई कर सकते हैं और फिर से आप उसमें बढ़ोतरी करके पैसा ले सकते हैं। यानी कि इस बार आप एक लाख की जगह डेढ़ लाख या फिर दो लाख का भी लोन ले सकते हैं बैंक से, जो कि आपकी सहूलियत के लिए बहुत अच्छा होता है। जहां आपको पहले दस हजार रुपये का फायदा होने वाला था, वहां अब आपको बीस हजार का फायदा हो सकता है। लेकिन शर्त यह होती है कि आपको समूह बहुत अच्छी तरह चलाना होता है, जिसमें कोई रिकॉर्ड खराब ना हो, जिसमें कोई दिक्कत परेशानी ना हो। ये रिकॉर्ड के कुछ नियम्स होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं। और दोस्तों अगर ये सारी चीजें समझ में नहीं आई हो तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी और वीडियो के आई बटन में भी आपको लिंक दे दूंगा कि आप जाके वहां पे समूह कैसे बनाते हैं, कैसे कौन सा फॉर्म लगता है, ब्लॉक में कब जाना होता है, बैंक में कब जाना होता है, वो सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे जाके आप चेक कर लें और उन वीडियो को भी आप देख सकते हैं। तो I hope दोस्तों, आशा करता हूं जो अब मैंने समझाने की कोशिश की है वो आपको समझ आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया, अगर अभी भी कोई क्वेरी है तो आप हमें comment कर सकते हैं, मैं आपको सारा कुछ डिटेल में बता दूंगा। आशा करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं और आज की वीडियो देखने के लिए एक बार फिर से आपका धन्यवाद।